यू.पी. बोर्ड की इंटरमीडिएट की परीक्षा रद्द कर दी गई है। डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने किया ऐलान, सीएम योगी के साथ बैठक के बाद ऐलान किया। 26 लाख छात्र बारहवीं की परीक्षा में बैठने वाले थे। बता दें कि दसवीं की परीक्षा को पहले ही रद्द किया जा चुका है। बता दें कि सीबीएसई बोर्ड के फैसले के बाद अलग अलग राज्यों ने अपने यहाँ आयोजित परीक्षा को रद्द करने का फैसला किया था। बारहवीं की परीक्षा निरस्त करने वाले राज्यों ने कहा था कि छात्रों की स्वास्थ्य और सुरक्षा अहम है। इंटरमीडिएट परीक्षा को रद्द किए जाने पर डॉक्टर दिनेश शर्मा ने बताया कि कोरोना महामारी को देखते हुए यह फैसला किया गया है। सरकार के लिए छात्रों की सुरक्षा ही सर्वोपरि है। यू.पी सरकार के इस फैसले के बाद छात्रों के साथ साथ अभिभावकों ने भी खुशी जाहिर की है। गोरखपुर के रहने वाले सत्यम का कहना है कि वैसे तो उनकी पूरी तैयारी थी, लेकिन सरकार ने मौजूदा हालात को देखते हुए बेहतर फैसला किया है। बारहवीं परीक्षा को रद्द किए जाने पर सस्पेंस बना हुआ था। प्रदेश के कोने कोने से इस तरह की मांग हो रही थी कि जिस तरह से सीबीएसई ने बारहवीं की परीक्षा को रद्द कर दिया है, ठीक उसी तरह प्रदेश सरकार को फैसला करना चाहिए। बता दें कि यू.पी बोर्ड विश्व के बड़े शिक्षा बोर्ड में से एक है, जिसमें हर साल लाखों की संख्या में छात्र शामिल होते हैं। बता दें कि इससे पहले सरकार ने दसवीं की परीक्षा को भी रद्द कर दिया था। सीबीएसई और आईसीएसई की परीक्षा पहले ही हुई थी रद्द। उच्चतम न्यायालय ने बृहस्पतिवार को कहा कि उसे यह जानकर खुशी है कि सरकार ने बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाएं रद्द करने का फैसला किया है और उसने सीबीएसई तथा सीआईसीएसई को अंकों के मूल्यांकन के लिए उद्देश्यपरक मानदंड दो हफ्तों के भीतर पेश करने का निर्देश दिया है। न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर और न्यायमूर्ति दिनेश माहेश्वरी की पीठ ने अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल और सीआईएससीई की तरफ से पेश वकील जे के दास को दो हफ्तों के भीतर मानदंड पेश करने को कहा। पीठ ने कहा, हम खुश हैं कि सरकार ने बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाएं रद्द करने का फैसला लिया है, लेकिन हम चाहते हैं कि अंकों के मूल्यांकन के लिए सामान्य मानदंड हमारे समक्ष पेश किया जाए। पीठ ने स्पष्ट किया कि वो मानदंड पेश करने के लिए और वक्त नहीं देगी, क्योंकि कई छात्र भारत तथा विदेश में कॉलेजों में दाखिले लेंगे।
खबर आपको पसंद आई तो लाइक करें। लगातार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एवं नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएँ। धन्यवाद।